नमस्कार दोस्तों, the plant guru channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस कड़ी में जो मार्केट में बहुत सारे फेक वीडियो चल रहे हैं, जिसमें पत्तों में जड़ें निकाल के, जैसे ऐसे पत्तों में जड़ें निकालते हैं और जड़ें निकालने के बाद में जो है उसको बाहर निकालते हैं और बोलते हैं एक महीने में इसमें जड़ आ गई। ऐसे वीडियो फेक होते हैं और वीडियो गलत होते हैं और इन्हीं फेक वीडियो को एक्सपोज करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है, जिसमें मैंने बताया है कि ये जड़ें निकलती कैसे हैं, कैसे इसको चिपकाया जाता है, कैसे बोया जाता है, कैसे एक्सप्लेन किया जाता है। सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं इस वीडियो में है। और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद में ऐसे पत्तों को गाड़ के निकालने वाले वीडियो आप देखना बंद कर देंगे और इस तरह के नकली वीडियो बनाकर लोगों को जो है गुमराह करते हैं। तो आइए चलते हैं, देखते हैं और उस फेक वीडियो का पर्दाफाश करते हैं। तो दोस्तों, आप जो है बहुत सारे ऐसे वीडियो देखते होंगे जिसमें पत्तों से जड़ें निकल रही है और बड़ी-बड़ी जड़ें दिखती है, उसमें बहुत सारे वीडियो फेक है। क्योंकि क्या है कि जड़ें निकलती हैं लेकिन बहुत बारीक निकलती है और पत्तों से उसी का प्रोपोगेशन किया जा सकता है, बनाया जा सकता है। जैसे मोटी पत्तियां रहती है, जैसे सकुलेंट की होती है, या आपका स्नेक प्लांट हो गया, या ऐसी पत्तियां जिसमें गुदा ज़्यादा होता है, मोटाई ज़्यादा होती है, जिसमें पानी ज़्यादा होता है, या तो ऐसी पत्ती ज़्यादा जल्दी उगेगी जिसमें नीचे एक गठान होती है। ऐसे पत्तियों को प्रोपोगेट किया जा सकता है। लेकिन जैसे यूट्यूब पर जिस हिसाब से जो वीडियो चल रहे हैं, जिसमें इस तरह से एक पॉट लिया जाता है जिसमें सैंड या मिट्टी या कोकोपीट भरा जाता है, आप ऐसा देखा होगा आपने, और ऐसे पांच पत्तियां, चार पत्ती का वीडियो बनाते हैं। तो ये मैंने जो है अभी अमरूद की पत्ती ली है और इसको जो है इस तरह से वो लगाना बताते हैं कि ये पत्ती को उगाने के लिए इस तरह से लगाते हैं। तो दोस्तों, हम भी आपको उसी तरह से एक विजुअल बता रहे हैं जिसमें कि ये पत्तियां लगा रहे हैं, लेकिन इसको आप सत्य बिल्कुल नहीं माने। आपको देखना है ये कि ये किस तरह से, इस तरह से ये लोग लगाते हैं और वीडियो बनाते हैं। ये देखिए, और अब इसके बाद जब ये आ, आ, कुछ दिनों के बाद बताएंगे कि एक महीने बाद या दो महीने बाद ये, ये इसमें जड़ें निकल आई, बाकायदा आपको जड़ें निकालते हुए दिखाएंगे, जड़ों को हिलाते हैं, दिखाते हैं, और आप उन चीज़ों पे विश्वास कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर देखने जो देखते हैं यूट्यूब वो नए लोग होते हैं, खास करके हॉर्टिकल्चर या जो है आपके पौधों और ये बगीचे वाले फील्ड में। दोस्तों, आपको दिखाते हैं तो आप उसको सही मान लेते हैं। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं यूट्यूब पर जो पौधों के जो वीडियो देखते हैं वो ज़्यादातर नए लोग होते हैं कि जो सीखना चाहते हैं। अब सीखना चाहते हैं तो वो ऐसे वीडियो देख के वो भी प्रयोग करते हैं और वो ऐसी पत्तियां लगाते हैं और वो उसको जब निराशा होती है तो वो उनको बहुत दुख होता है, क्योंकि आपको वीडियो देख कर ही पता चलना चाहिए कि ये नकली है। कैसे कि ये जो मैंने पत्तियां लगाई ये फ्रेश है, है ना। यदि मान लो इस पर किसी ने मान लो पन्नी ढक दी या कोई प्लास्टिक का कंटेनर ढक दिया और एक महीने बाद निकाल के बता रहा है, तो आपको ये पत्तियों पे ध्यान देना है कि पत्तियां एक महीने में ऐसी नहीं रह सकती, जैसी आपने लगाई थी वैसी की वैसी नहीं रह सकती। पत्तियां लूज़ हो जाएगी, पीली पड़ जाएगी, सड़ने लग जाएगी, कोने ख़राब हो जाएंगे और उसमें फंगस लगने लग जाता है। और जब वो पत निकाल के दिखाते हैं, मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि ये कैसे दिखेगा, पर जब ये निकाल के दिखाते हैं उस समय उसमें जड़ें लटकी रहती है और पत्ती एकदम हरी रहती है। तो आपको जान लेना चाहिए कि वो fake है, वो वीडियो नकली है और इस तरह से कुछ होता नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि वो जड़ें किस तरह से इसमें लगाई जाती है और उसको निकाला जाता है। तो दोस्तों आपने जो है ये गुआवा का मैंने जो जो जाम की पत्तियां डाली थी और ये जो है उसके बाद में वो वैसे ही कहानी हो जाती है कि इसको ढक दिया और उसके बाद में एक महीने बाद वो निकालेंगे। तो निकालने के लिए वो क्या करते हैं कि पहले पानी छींटते हैं इस तरह से, ये जो मैं पौधों में छींट रहा हूँ इस तरह से ये पानी छींट लेते हैं। ये देख रहे हैं, ये मैं आपको हूबहू बता रहा हूँ। वो वो बालू रेत रहती है, कोकोपीट रहता है, नहीं तो कुछ भी रहता है, किसी भी चीज़ से बना देते हैं, लेकिन वो तरीका भी गलत है। आप देख ही रहे हैं, मेरे पुराने वीडियो में भी आप देख लेना, तीन चार दिन पहले ही डला है, जिसमें गुलाब के फूल की कली को गाड़ा जाता है और थोड़ी देर बाद निकाल के उसमें फूल बन जाता है, फूल में से पौधा बन जाता है और फूल के नीचे ही जो है जड़ें निकल आती है। ये fake है और इसीलिए मैंने उसको एक्सपोज किया था। मेरा उद्देश्य किसी को ठेस पहुंचाना नहीं होता है कि कोई क्रिएटर बना रहा है, लेकिन वो गलत बना रहे हैं और गलत बनाने वालों को जो है थोड़ा सा इग्नोर करना चाहिए। अभी मैंने ये दिखा दिया आपको। अब वो क्या करते हैं कि उसको एक पत्ता बाहर निकाल के दिखाते हैं। अब उसके लिए ऐसे हाथ से जो है वो ज़माने भर की जो है वो करते हैं कि भाई ये तकलीफ़ हो रही है कुछ, और कुछ यहाँ पे खरपतवार भी उगा देते हैं। वो निकाल ये ये ऐसे करके जो है मैं निकाल रहा हूँ, वो इस तरह से ये निकालते हैं। और निकालने के बाद में जो है बाकायदा उसको आपको पानी से धो के दिखाएंगे वो, ये देखिए पानी से धो के दिखाएंगे। ये देखिए, ये यहाँ पर आप देख लीजिए, ये ये जो है इसकी जड़ें देखें, ये पानी से धोने के बाद में ये देखिए ये पौधा जो है ये जड़ निकल आई। ये देखिए ये जड़ दिख रही है आपको, ये देखिए इस तरह से जड़ दिखाते हैं और ये जड़ नकली है।
पर आप उसको असली समझते हैं। मैंने आपके सामने ये पूरा किया है चिपकाने का काम, जैसे दिखाया है इस तरह से इसको चिपकाया है फेविक्विक से, और कोई से भी ग्लू से चिपका सकते हैं और ये नहीं निकलता है कैसे भी, आप देख लीजिए। तो ऐसे ही हथकंडे अपनाते हैं वो पानी में डाल के, पानी में डाल देंगे और कुछ दिन बाद जो है जड़ें निकल आई है। ऐसा नहीं होता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि इस तरह से ये तो आपका ये हो गया, और मैं, मैंने दो ही जड़ें, एक, एक ये जड़ निकाली है, ये अभी आपके सामने ये निकाली है, दो ही पत्तों को निकाला, बाकी में जो है मैंने जड़ लगाई नहीं है। ये देखिए, ये देखिए और ये देखिए, और ये इसके लिए नहीं लगाई है क्योंकि मेरे को लगाने में भी थोड़ी शर्म आ रही है कि इस तरह से यदि हम गलत काम करते हैं तो वो कहीं ना कहीं जो देख रहे हैं उनके लिए अच्छा नहीं है। इसलिए आप एक चीज़ समझ लीजिए कि इस तरह से जो है गलत वीडियो का विरोध करें और उनको देखना बंद कर दें। अच्छे क्रिएटर के साथ में जाएं जो कि वास्तव में आपको जो है अच्छे जानकारी दे और अच्छे वीडियो बनाता हो। ऐसे कैसे आप ये सभी चीज़ों के साथ हो रहा है, हिबिस्कस के साथ भी ऐसे ही हो रहा है। हिबिस्कस की कली लेते हैं, कली को गाड़ते हैं, गाड़ने के बाद फूल आता है और फूल में जो है नीचे के साइड जो है उसके जड़ें निकल जाती है। एक के बाद जो है एक इस तरह के वीडियो बहुत सारे भरमार हो गई है। ये ज़्यादा समय नहीं चलेंगे, ये कुछ समय के लिए यदि इस तरह से जैसे मैंने बनाया है, एक्सपोज किया है, लोग इनको एक्सपोज करते रहेंगे तो लोगों के पास में विषय ख़त्म हो जाएगा और जान लेंगे कि ये तो लोग समझ गए, इसलिए नया नहीं बनाएंगे। तो दोस्तों आप इस वीडियो का सपोर्ट करें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि आपके भाई लोग, आपके साथी लोग इस तरह का वीडियो देख के दिन भर परेशान हो रहे हैं और कहीं ना कहीं उनको रिजल्ट नहीं मिलता, इसलिए वो हताश हो रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको अच्छे वीडियो हम बना सकें। आप मेरे बैकग्राउंड में देख रहे हैं, हमारा 20-25 साल का नर्सरी का अनुभव है और हमने काफ़ी काम किया है। जो हमने सीखा वही आपको हम सिखा रहे हैं, इसलिए विश्वसनीयता के साथ में आप हमारे चैनल बने रहिए और इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पे आगे भी बने रहेंगे। तब तक के लिए नमस्ते।